क्या आप यकीन कर पाएंगे कि इस दुन्या में एक ऐसा शक्स भी पैदा हुआ था जिसने 82 साल की उम्र तक किसी महिला का चहरा नहीं देखा हो चहरा तो छोड़िये उसे शक्स के पास किसी महिला का साया तक नहीं पहुँचा ऐसे में आप सोच रहे होंगे कि ये कैसे मुम्किन हो सकता है क्योंकि उसे जन्म देने वाली भी तो एक महिला ही होगी अगर आपके मन में भी ऐसे ही सवाल उचल कूट कर रहे हैं तो वो वाजिब है मगर ये कहानी भी सौ टका सची है लेकिन हम कहानी में आगे बढ़े हैं उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो हमारे चैनल को तुरन सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी वीडियो का लिंक सबसे पहले आपके पास पहुँचे और हमारी टीम आपके सामने ऐसे ही अंसुनी कहानी लेकर हाजिर हो चीज़ें आपको हैरान कर देंगी क्योंकि उनकी सबसे बड़ी बदनसीबी ये थी कि मा, बहन, पत्नी या बेटी महिलाओं के जितने भी रूप होते हैं उनसे इस शक्स का न कभी कोई रिष्टा और ना ही कोई तालुक रहा ऐसे में प्रेमिका की तो बात ही छुड़ दीजिए ये शक्स दुनिया में आया भी 82 साल की उम्र तक किसी दुनिया में जिया भी मकर उसके बाद भी उसने कभी किसी महिला को देखा ही नहीं जिहां दरसल जहां वो रहता वहां तक कोई महिला कभी गई नहीं और वो शक्स 82 साल तक अपने स्थान से बाहर आया नहीं हम बात कर रहे हैं मिहेलो टोलो टोस की जुसका जन्म 1856 में युनान देश में हुआ था उन्हें जन्म देने के 4 गंटे बाद ही उनकी मा का निधन हो गया जुसके बाद कोई रिष्टदार उन्हें उठाने के लिए आगे नहीं आया और उन्हें युही एक अनात के रूप में छोड़ दिया गया कई रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि उसके बाद पुरुषों का एक समहू उसे माउंट एथोस के एक मट में ले गया और उसे गोद लेने और एक भिख्षू के रूप में पालने के लिए कदमों के पास छोड़ दिया इस मट में किसी महिला को दाखिल होने की इजाज़त नहीं है ऐसे में उनकी पैदाईश के बाद फिर 82 साल तक मिहेलो टोलोटोस किसी महिला की परचाई तक नहीं देख पाए यानि कि 82 साल तक इसी दुनिया में रहकर भी मिहेलो टोलोटोस ये नहीं जान पाए कि महिला कैसी दिखती है और कैसी होती है या फिर उसका जीवन जीने का क्या तरीका होता है कुल मिला कर कहें तो महिला द्वारा अपने जीवन साथ ही भाई या बेटे के साथ हर दुख सुक में साथ खड़े रहने वाले अनुभोव से भी मिहेलो टोलो टोस मरते दम तक पूरी तरह से वंचुत रहे दोस्तों आपके इनके जीवन और इस रिपोर्ट को लेकर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए बुरो रिपोर्ट टाइम 24 न्यूज